हाय दोस्तों, इस वीडियो में अपन देखते हैं रासायनिक समीकरण लिखना, साथ में अपन देखेंगे रासायनिक समीकरण को किस प्रकार संतुलित कर सकते हैं, ठीक है। जो कि अपन चैप्टर पढ़ रहे हैं क्लास टेंथ, पहला चैप्टर जिसका नाम है रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण है, ठीक है। तो अपन समझते हैं इस वीडियो में कि रासायनिक समीकरण को किस प्रकार से लिख सकते हैं, साथ में रासायनिक समीकरण को अपन संतुलित कैसे करेंगे। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए अपन वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको कुछ बताना चाहता हूँ मैं कि जो आपकी रासायनिक समीकरण होते हैं इसको अपन लिखने से पहले इन चीज़ों को ध्यान में रखेंगे कि किस प्रकार से अपन तत्व का नाम होगा उसका नाम लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। फिर अपन लिखेंगे तत्व का प्रतीक, जैसे कि यहाँ पर मैं अभी लिखूंगा कि किस प्रकार से ये जो तत्व लिखा उसका नाम लिखा उसका प्रतीक कैसे लिखेंगे। इसके बाद में अपन देखेंगे रासायनिक जो सूत्र होता है उसको अपन कैसे लिखेंगे। तो तीन बातें ध्यान रखना अपन को, एक तो इस तत्व का नाम, तत्व का प्रतीक, इसके बाद में है रासायनिक सूत्र, ठीक है। तत्व का नाम, तत्व का प्रतीक, तत्व का रासायनिक सूत्र, ठीक है। अब अपन को समझना है रासायनिक समीकरण को लिखना है तो लिखेंगे तो क्या-क्या लिखेंगे, ठीक है। तो जो अपन लेफ्ट हैंड साइड में लिखेंगे उनका अपन नाम देते हैं अभिकारक। जैसे मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई एक ले लेता हूँ प्रतीक के रूप में ए प्लस बी, ठीक है, ए प्लस बी, आगे जाके आपका बना सकता है सी प्लस डी, ठीक है। अब इस प्रकार की अभिक्रिया जिसमें ए प्लस बी क्या है, अभिकारक है। तो इसकी डेफिनेशन अगर देखा जाए तो क्या होगा, जो रासायनिक समीकरण में रासायनिक अभिक्रिया में जो भाग लेने वाले बंदे होते हैं उनका अपन नाम देंगे अभिकारक, जो बाद में बनता है उसको अपन कहते हैं उत्पाद। क्या कहते हैं इसको, उत्पाद। तो ये आपका हो जाता है उत्पाद। अब इसमें एक एरो लगा है, तीर का निशान लगा है। अब ये तीर का निशान क्या करता है, अभिक्रिया होने को बताता है। अभिक्रिया हो रही है इसको दर्शाने का काम कौन करता है, तीर का निशान, ठीक है। तो आप देखना लेफ्ट हैंड साइड अभिकारक को लिखा जाता है, राइट हैंड साइड उत्पाद को लिखा जाता है। इसमें देखेंगे तो ए प्लस बी अभिकारक है, सी प्लस डी उत्पाद है, ठीक है। ये तीर का निशान दर्शाने के लिए अपन किसके अभिक्रिया हो रही है इसे दर्शा सकते हैं। तो इतनी बातें अपन को रासायनिक समीकरण को लिखने से पहले ध्यान में रखना है। इसके बाद अपन यहाँ पर रासायनिक जो समीकरण होते हैं उसमें एक एक बात अपन समझते हैं ध्यान से। देखिए दोस्तों, जो मैंने यहाँ पर शब्दों में लिखी है इसलिए इसका अपन लिखेंगे शब्द समीकरण। इसका नाम क्या लिखेंगे, शब्द समीकरण, ठीक है। अब दोस्तों ये शब्द समीकरण है, अब इसको अपन को लिखना है रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण को लिखने से पहले आपको ध्यान में रखना है तत्व का नाम। तत्व का नाम है मैग्नीशियम, ठीक है, प्लस वायु, आगे जाके मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाता है। ये एक्सपेरिमेंट है, मतलब प्रयोग है। ये प्रयोग मैंने फर्स्ट वीडियो बनाया था उसमें बता दिया था। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आप क्या कीजिए, ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, ठीक है, और उस वीडियो को देखना, ठीक है। मैग्नीशियम प्लस वायु आगे जाके मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाते हैं, ये इसका नाम है। तो फिर आपको क्या करना है, तत्व का प्रतीक लिखना है। जैसे मैग्नीशियम का प्रतीक होता है एम जी, प्लस वायु का प्रतीक होता है O2। अब वायु का मतलब आप O2 कैसे कह सकते हैं, है ना, वायु तो वायु होती है, तो भाई साहब जो वायु होती है उसको अपन ऑक्सीजन कह सकते हैं, और ऑक्सीजन जानते हैं एक के रूप में नहीं रह सकता है, द्विपरमाणु के रूप में रह सकता है। तो जो आपका ऑक्सीजन होता है वो एकल नहीं रह सकता है, इसलिए उनको करना पड़ेगा O2। जैसे हाइड्रोजन होता है वो अकेला नहीं रहता, इसलिए उनको करना पड़ता है H2। जैसे कि आपका N है तो N अकेला नहीं रहता, इसको अपन करेंगे N2। इस प्रकार से कुछ होता है। तो आपको क्या करना है, O2 N2 H2, इस प्रकार की जो गैसें होती है वो द्विपरमाणु के रूप में रहती है, एकल के रूप में नहीं रहती, ठीक है, क्योंकि वो अनस्टेबल होती है, अस्थायी होती है। अब अपन देखेंगे मैग्नीशियम वायु आगे अभिक्रिया करके क्या बनाते हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो भैया मैग्नीशियम ऑक्साइड का सूत्र बन जाता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड का सूत्र बन जाता है MgO। क्या बन जाता है, MgO। यहाँ पर Mg है, यहाँ पर Mg, ये तो बात फिक्स है। देखो मैग्नीशियम, ये मैग्नीशियम का प्रतीक है, ठीक है। रासायनिक सूत्र कौन सा बन गया, MgO, magnesium oxide, ये रासायनिक सूत्र बन गया है। तो आपको जब रासायनिक समीकरण लिखना है तो तीन बातें फॉलो करनी है, उसका नाम, प्रतीक और सूत्र। अब आपको समझना है यहाँ पर ऑक्सीजन कितने, दो, यहाँ पर ऑक्सीजन कितना, एक। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो परमाणु की संख्या होती है वो असंतुलित है, मतलब यहाँ पर ज़्यादा है यहाँ पर कम है, ऐसा है। इसलिए इस प्रकार की जो अभिक्रिया होती है उनको अपन कहते हैं असंतुलित रासायनिक समीकरण। क्या कहते हैं इनको, असंतुलित रासायनिक समीकरण, ठीक है। अब समझते हैं अपन सेकंड। सेकंड में वैसे आपका जो तत्व है इसका नाम तो लिखा हुआ है, अब इसका प्रतीक देखना है क्या प्रतीक होगा वो। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया है जिंक प्लस सिल्वर नाइट्रेट। तो जिंक का प्रतीक होता है Zn और सिल्वर नाइट्रेट का सूत्र होता है, क्योंकि अब उनको रासायनिक सूत्र देखो एक बंदा आता है तब इसका प्रतीक लिखा जाता है, जब दो बंदे आपस में मिल जाते हैं तो वो बन जाता है रासायनिक सूत्र। तो आपका सिल्वर नाइट्रेट का, सिल्वर का प्रतीक होता है Ag और नाइट्रेट होगा इसका सूत्र हो जाता है NO3, ठीक है। तो AgNO3। आगे जाके क्या बनता है, जिंक नाइट्रेट, ये आपका जिंक नाइट्रेट बन जाता है। जिंक होता है वो एन, NO3 से जुड़ जाता है, तो जिंक होगा वो आपका NO3 से जुड़ जाता है। लेकिन यहाँ पर आपका आ जाता है कोष्टक के बाद होल ट्वाइस प्लस आपका बाहर कौन होगा, Ag, कौन होगा, Ag। अब आप समझ सकते हैं Zn एक है, इधर भी Zn एक है, यहाँ पर NO3 एक है, यहाँ पर NO3 कितने होल ट्वाइस दो है, Ag एक है, Ag एक है, बाकी यहाँ पर दो है NO3, यहाँ पर एक है। अब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर परमाणु की संख्या संतुलित नहीं है। जब संतुलित नहीं है तो उनको हम क्या कहते हैं, असंतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। अब अपन समझेंगे कि रासायनिक जो समीकरण इस प्रकार की होती है जिसमें परमाणु की संख्या समान नहीं होती है, दोनों तरफ उत्पाद और अभिकारक में परमाणु की संख्या समान नहीं होती है, तो उनको किस प्रकार से संतुलित रासायनिक समीकरण बनाते हैं, ठीक है। तो अपन शुरू करते हैं। एक बात मैं यहाँ पर और बता दूँ आपको कि किसी को लग रहा होगा कि यहाँ पर एम जी ओ टू, तो यहाँ पर एम जी ओ टू बनना चाहिए, ठीक है।
जैसे आप समझिए ध्यान से, एम जी होता है वो अपने में से दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकाल देगा तो उस पर आवेश आ जाता है प्लस टू, और ओ टू होगा उस पर आवेश आ जाता है माइनस टू, ठीक है, क्या आ जाता है माइनस का टू। एम जी होता है प्लस टू और ओ टू पर माइनस टू, ये प्लस का ये माइनस का है। जब आपका आगे रासायनिक सूत्र बनेगा तो उसमें एम जी ओ केवल रहेगा, जो प्लस माइनस होता है आपस में कट के शून्य हो जाएगा और इसका रासायनिक सूत्र क्या बन जाएगा एम जी ओ। इस प्रकार से क्या होता है आपका रासायनिक सूत्र बनता है और इस प्रकार से अपन रासायनिक समीकरण को लिख सकते हैं और ये स्टेप आपको ध्यान में रखना है। अब अपन समझेंगे कि किस प्रकार से रासायनिक जो समीकरण होते हैं उसको संतुलित कैसे करते हैं, ठीक है। तो आई होप ये समझे आप। तो इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे मैं बताता हूँ। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर रासायनिक जो समीकरण होता है इसको किस प्रकार से संतुलित करते हैं उसके बारे में थोड़ा बहुत बताया, उसके बारे में एग्जाम्पल कराऊंगा तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि रासायनिक समीकरण को किस प्रकार संतुलित किया जाता है। इससे पहले यहाँ पर कुछ डेफिनेशन है उसको पढ़िए ध्यान से। अगर मैं रासायनिक समीकरण को संतुलित करने की बात करूंगा तो ये जो काम करता है वो द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार काम करता है। द्रव्यमान संरक्षण का नियम क्या कहता है कि द्रव्यमान को न तो अपन उत्पन्न कर सकते हैं और न ही नष्ट कर सकते हैं। अर्थात किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद तत्वों के कुल द्रव्यमान, उत्पाद के तत्व होंगे उसके कुल द्रव्यमान अभिकारक के तत्वों का कुल द्रव्यमान के बराबर होता है। द्रव्यमान को अपन न तो उत्पन्न कर सकते हैं न नष्ट कर सकते हैं। अर्थात किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में उत्पाद के तत्वों का कुल द्रव्यमान और अभिकारक होते हैं उसके तत्वों का कुल द्रव्यमान बराबर होता है। कैसे, किस प्रकार से द्रव्यमान बराबर होता है? मतलब जितने भी आपके अभिकारक में परमाणु की संख्या है उतने के उतने उत्पाद में परमाणु की संख्या समान होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, तब ये समीकरण आपकी कहलाती है संतुलित रासायनिक समीकरण। अभी तो ये है असंतुलित रासायनिक समीकरण। अब आपके जो एनसीईआरटी की किताब है उसमें दे रखा है कि भाई साहब पहले चरण में ऐसा कीजिए, दूसरे चरण में ऐसा कीजिए, तीसरे चरण में वैसा कीजिए। तो मैं यहाँ पर पूरे चरण के बारे में नहीं बताऊंगा, एक लॉजिक से, मतलब एक दिमाग लगा से अपन क्या कर सकते हैं कि इन जो रासायनिक समीकरण, असंतुलित रासायनिक समीकरण होते हैं, उनके तत्व होते हैं, उनके परमाणु की संख्या होती है, दोनों तरफ अपन क्या कर सकते हैं, बराबर कर सकते हैं। तो यहाँ पर कुछ मैंने एग्जाम्पल लिखा है और एग्जाम्पल है F E plus H two O, आगे जाके बनाता है F E three O four plus H two, जिसमें ये तो आपके कहलाते हैं अभिकारक, ये दोनों, और ये दोनों कहलाते हैं उत्पाद, ठीक है। अब अभिकारक जो होंगे ना उसमें जितने भी परमाणु होंगे उसको अपन यहाँ पर लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड, अभिकारक में परमाणु की कुल संख्या, ठीक है, उसकी संख्या लिखेंगे। यहाँ पर देखेंगे कि जो उत्पाद होते हैं उसमें जितने भी परमाणु होते हैं उनकी संख्या लिखेंगे राइट हैंड साइड में, ठीक है। और यहाँ पर जो तत्व होते हैं उसके प्रतीक को लिखेंगे, या तत्व लिखेंगे तो भी सही बात है, तत्व बोलो तो भी उसके प्रतीक बोलो तो भी, ठीक है। तो कौन कौन से हैं वो देखना आप उनको। तो पहला तत्व तो है आपका एफ ई, तो मैं एफ ई को यहाँ पर लिख देता हूँ एफ ई, ठीक है। दूसरा तत्व है आपका एच हाइड्रोजन। देखो यहाँ पर एच टू लिखा है, इसका मतलब हाइड्रोजन दो है, तो अपन दो है तो उसको अपन क्या कर सकते हैं, एक लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक लिख दिया हाइड्रोजन। दूसरा क्या है, ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन है। अब अपन को देखना है कि इसके अलावा कोई और है, तो देखो यहाँ पर एफ ई तो फिर मैंने लिख दिया इधर, ओ है तो ओ को भी लिख दिया इधर, एच टू है तो एच को भी लिख दिया। तो यहाँ पर तत्व में अपन को जो है उसको लिखना है, ये मायने नहीं रखता कि वो कितने हैं, वो तत्व अपन नहीं लिखेंगे, जो है अभिक्रिया में भाग ले रहे उनके नाम लिखेंगे। अब आप समझिए ध्यान से, अभिकारक में परमाणु की संख्या लेफ्ट हैंड साइड में एफ ई कितने हैं उसकी संख्या लिखेंगे। तो भैया यहाँ पर आपके एफ ई कितना है संख्या में, एक है, कितना है संख्या में, एक है, तो यहाँ पर कर देंगे एक। अब उनको देखना इधर उत्पाद में परमाणु की संख्या किसकी, एफ ई की कितनी है, तो F E three O four, इधर कोई नहीं है, एफ ई थ्री कितने हैं, एफ ई तीन है, कितने हैं एफ ई तीन है, ठीक है। एच हाइड्रोजन कितने हैं, अभिकारक left hand side, left hand side में आपका एच कितने हैं, तो एच भाई साहब H two O, H two कितने हैं, दो हैं, दो लिख दिए। यहाँ पर देखिए उत्पाद में परमाणु की संख्या किसकी, तो हाइड्रो-, हाइड्रोजन की, हाइड्रोजन कितने हैं, दो, इधर भी दो हैं, तो ये दो दो हो गए। अब बात रही किसकी, ऑक्सीजन की, इधर ऑक्सीजन कितना, एक है। देखो H two O, H two, two इसमें हाइड्रोजन के लिए है, टू ऑक्सीजन के लिए नहीं है, तो ऑक्सीजन कितना हो गया, एक, तो कितना हो जाएगा इधर एक, ओके। यहाँ पर देखो oxygen F E three O four, देखो एफ ई थ्री, थ्री किसके लिए, एफ ई के लिए लिख दिए, ओ फोर, ओ कितने, चार है, ठीक है, तो अपन लिखेंगे यहाँ पर चार। इतना काम करने के बाद आपको दिमाग ये लगाना है कि भैया left hand side right hand side में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, जो कि होनी चाहिए असंतुलित। कैसी होनी चाहिए, असंतुलित। अब सबसे पहले अपन देखेंगे कि संतुलित कौन से है। तो देखो टू इधर है, टू इधर है, किसकी संख्या संतुलित है, हाइड्रोजन की संख्या संतुलित है। असंतुलित किसकी है, इधर एक है एफ ई और इधर तीन है, एक तो ये असंतुलित है। दूसरा इधर एक है, इधर चार है, किसकी संख्या, ऑक्सीजन की, तो ये भी असंतुलित है। तो सबसे बड़ा कौन हो गया, चार, सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी, चार। अब इधर चार की ऑक्सीजन कितने, चार, उत्पाद में ऑक्सीजन कितने, चार है, अभिकारक में ऑक्सीजन कितने, एक है। तो यहाँ पर मैं कितने का गुणा करूँगा कि ये चार हो जाए, इसके बराबर हो जाए, तो ऑब्वियसली यहाँ पर मैं कितने का गुणा करूँगा, चार का, ठीक है। चार का गुणा करेंगे तो यहाँ पर अपन चार लगाएंगे, जैसे कि ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन किधर दिखाई दे रहा है, इधर, तो यहाँ पर अपन लगा देंगे चार। इसके बाद में ऑक्सीजन तो हो गए चार, इधर भी हो गए चार, ये इक्वल हो जाएंगे चार।
ऑक्सीजन के साथ में और कौन जुड़ा हुआ है, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन एच टू है, एच टू होगा, उसके साथ चार का गुणा होगा तो कितना हो जाएगा संख्या में आठ। कितना हो जाएगा संख्या में आठ, चार दूनी आठ। तो यहाँ पर आपके हाइड्रोजन हो जाएंगे आठ। हाइड्रोजन अभी कितने हैं इधर दो, इधर कितने हाइड्रोजन दो, तो अभी ऑलरेडी यहाँ पर हाइड्रोजन इसके जुड़ने से कितने हो गए इधर आठ। दो के साथ चार का गुणा हो जाएगा तो कितने हो जाएंगे आठ। अब कितने हो गए आठ, यहाँ पर कितने हैं दो। अब ये तो लफड़ा हो गया। कैसे लफड़ा हो गया भाई साहब, अपने इसको संतुलित किया, बदले में हाइड्रोजन की बैलेंस होगा वो बिगड़ गया। तो यहाँ पर आपके दो हैं, तो यहाँ पर अब कितने का गुणा करना पड़ेगा हाइड्रोजन को आठ करने के लिए, चार का, अर्थात ये भी कितना हो जाएगा आठ। तो इधर अपन कितना लगाएंगे चार, ठीक है चार। अब यहाँ पर ये दोनों तो संतुलित हो गए, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। बाकी बचा आपका Fe। Fe इधर कितना है, अभिकारक में एक है और उत्पाद में कितने तीन है। तो यहाँ पर कितने का गुणा करूँगा तो तीन हो जाएंगे, तीन का गुणा करेंगे तीन हो जाएंगे, तो यहाँ पर अपन करेंगे तीन। वापस एक बार समझ लीजिए ध्यान से दोस्तों, एक बार मैं वापस समझा देता हूँ, उसके बाद आपका क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले अपना ये काम कर लिया, अब आपको देखना है कि कौन असंतुलित है तथा ज़्यादा संख्या में है। तो देखो यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या कितनी है, दो है। यहाँ पर सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, चार है। चार किसके लिए है, ऑक्सीजन के लिए। अब अपन को दोनों तरफ देखना, इधर एक है अभिकारक में और इधर कितना है उत्पाद में चार है। अभिकारक में ऑक्सीजन की संख्या एक है तो अपन को उत्पाद में संख्या चार है उसके बराबर करनी है, तो इधर कितने का गुणा करना पड़ेगा, चार का गुणा करना पड़ेगा। तो यहाँ पर अपन क्या कर देंगे, चार का गुणा, और ये टोटल कितना हो जाएगा, चार हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर चार तो हो गए अभिकारक में ऑक्सीजन की संख्या, लेकिन उसके पास में हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, ठीक है। अगर अपन यहाँ पर चार कर दिए इधर, ठीक है, तो उसके पास में ऑक्सीजन के पास में हाइड्रोजन जुड़ा होगा, उनकी संख्या कितनी हो जाएगी, तो चार इंटू दो, ये गुणे में होते भैया, इसको अपन जोड़ते नहीं है, गुणे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो होंगे, उसके साथ चार का गुणा, तो कितने हो जाएंगे हाइड्रोजन संख्या में आठ। अब यहाँ पर इसके बढ़ने से ऑक्सीजन की संख्या बैलेंस करने से हाइड्रोजन का बैलेंस होता है बिगड़ के कितना हो जाता है, यहाँ पर आपका ऑलरेडी इसके साथ गुणा हो जाता है चार का, ठीक है। तो ये चार दो आठ, इधर हाइड्रोजन हो जाएंगे आठ, इधर हाइड्रोजन होंगे दो, तो इसको भी आठ करने के लिए अपन कितने का गुणा करेंगे, चार का, ठीक है। तो यहाँ पर अपन ने इसका भी गुणा कितने का कर दिया, चार का, ओके। अब उनको देखना है, इधर आठ हो गए हाइड्रोजन, इधर भी आठ हो गए हाइड्रोजन, इधर चार है ऑक्सीजन, इधर भी चार है ऑक्सीजन। अब किसकी बात रही, एफ ई की। एफ ई इधर कितना है, एक है, इधर कितना है, तीन है, ठीक है। अब इसको अपन को तीन करना है इधर अभिकारक में, तो कितने का गुणा करूंगा, तीन का। तो यहाँ पर ऑब्वियसली कितने का गुणा हो जाएगा, तीन का। और भैया जी ये आपकी मिल जाती हैं संतुलित रासायनिक समीकरण।
कौन सी मिल जाती है, इसका नाम हो जाएगा संतुलित रासायनिक समीकरण। इसके बाद में दोस्तों ये समझ में आ चुका होगा, और नहीं आया है, थोड़ा बहुत डाउट है तो एक एग्जांपल और मैं आपको समझाता हूँ, उसके बाद आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए अपन शुरू करते हैं। हाँ दोस्तों, अब सेकंड देखते हैं, एग्जांपल है B S C L two plus H two S O four, आगे जाके बनता है B S O four plus S C L. अब इसमें जो जो तत्व है उसको अपन लिख देंगे पहले, तो इतने हैं आपके, और आगे आपका वही होगा, बेरि-, बेरियम है, सल्फर है, ऑक्सीजन है, हाइड्रोजन है, क्लोरीन है, जैसे कि आपको लिख दिया। अब लेफ्ट हैंड साइड में अपन किसकी संख्या लिखेंगे, जो अभिकारक है उसमें परमाणु की संख्या लिखेंगे, और राइट हैंड साइड में अपन उत्पाद में परमाणु की संख्या लिखेंगे। अब अपन को समझना है कि बेरियम यहाँ पर कितने हैं, तो देखिए बेरियम यहाँ पर कितने हैं, एक है, तो इसको अपन लिख देंगे एक। इधर कितने हैं बेरियम, एक है, तो उसको लिख देंगे एक। इसके बाद क्लोरीन कितने हैं, क्लोरीन यहाँ पर संख्या में कितने हैं, दो, तो यहाँ पर अपन कर देंगे दो, लेकिन यहाँ पर क्लोरीन कितना है, एक, तो यहाँ पर कर देंगे एक, ठीक है। इसके बाद हाइड्रोजन कितने हैं यहाँ पर, तो हाइड्रोजन है दो, बाकी यहाँ पर कोई नहीं है, तो हाइड्रोजन है आपके दो। इसके बाद यहाँ पर हाइड्रोजन कितना है, एक है, तो यहाँ पर हाइड्रोजन हो जाता है एक। इसके बाद सल्फर कितने हैं, तो सल्फर यहाँ पर देखो एक है, सल्फर हो जाएगा एक। देखो यार H two S O four, S एक ही है, बाकी यहाँ पर ये संख्या दे रखी है वो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के लिए, ठीक है। इधर देखो एस एक है, तो इसको भी अपन कर देंगे एक। आगे ऑक्सीजन कितना है, तो यहाँ पर देखो oxygen O four, O four कितने, चार हैं। इधर देखो ओ फोर कितने हैं, चार हैं। अब आपको सबसे पहले देखना है कौन कौन संतुलित है और असंतुलित कौन से, ठीक है। तो देखो सबसे पहले आपको यहाँ पर बेरियम देखने को मिल जाता है बी ए, उसकी देखेंगे संख्या तो इधर भी एक है, इधर भी एक है, ये संतुलित है। इधर देखो क्लोरीन दो है अभिकारक में, उत्पाद में एक है। इसके बाद है हाइड्रोजन, इधर दो है, इधर एक है, ये भी असंतुलित है। ये दोनों कैसे असंतुलित हैं, ठीक है। तो अपन इसको स्टार लगा देते हैं, असंतुलित है इनको ऐसे स्टार लगा देते हैं, अभी संतुलित करना है इसको। इसके बाद में सल्फर कितना इधर एक है, इधर भी एक है, ये संतुलित है ऑलरेडी। अब यहाँ पर ऑक्सीजन चार है, इधर भी चार है, ठीक है, तो ये भी संतुलित है। अब अपन देखेंगे जो असंतुलित है उसमें बड़ी संख्या कौन सी है, तो यहाँ पर तो एक है, यहाँ पर दो है, तो दो बड़ी संख्या है। तो अपन पहले क्या करेंगे, क्लोरीन को संतुलित करेंगे। इधर दो क्लोरीन है, इधर एक क्लोरीन है, तो अपन कितने का इनमें गुणा करेंगे तो इसके बराबर हो जाएगा। तो भैया यहाँ पर दो है तो इसमें अपन दो का गुणा कर देते हैं, तो ये भी दो हो जाता है और ये भी दो हो जाता है, तो यहाँ पर हो जाएगा दो। लेकिन आपका इसका बैलेंस करने से, क्लोरीन को बैलेंस करने से हाइड्रोजन अपने आप दो हो जाता है। तो यहाँ पर आपका अभिकारक में तो हाइड्रोजन दो थे और उत्पाद में ऑलरेडी इसके जुड़ने से हाइड्रोजन होते हैं वो भी दो हो जाते हैं। कितने हो जाते हैं? दो। तो ये दोनों अपने आप संतुलित हो जाते हैं। सॉरी, एक तो अपन ने संतुलित किया और एक अपने आप संतुलित हो गया। और इसी प्रकार से ये आपकी कहलाती है संतुलित रासायनिक समीकरण। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने रासायनिक समीकरण को किस प्रकार से संतुलित करेंगे वो आपको बताया। और अगले वीडियो में अपन देखेंगे रासायनिक जो समीकरण होते हैं, अभिक्रियाएं होती हैं, उनके प्रकार के बारे में। तो आई होप को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों कर देना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है।